Hello guys, welcome to my channel make concept. आज हम डिस्कस करेंगे ISRO examination pattern के बारे में। आपको बता दें, अगर आप S S C J ISRO other P S U examination की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है दोस्तों। बात करते हैं ISRO examination pattern की। सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं। The Indian Space Research Organisation is the space agency of government of India and its headquarter in the city of Bengaluru. It is established in 15 August 1969। आपको बता दें दोस्तों, अच्छी बात यह है कि ये गेट से आपको रिक्रूट, रिक्रूट नहीं करता, आपका सेपरेट एग्जाम कंडक्ट कराता है दोस्तों। ये काफ़ी अब अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बात करते हैं examination pattern की। आपका ये प्योरली टेक्निकल सब्जेक्ट का को आपका होता है दोस्तों एग्जामिनेशन। बात करें आप, इसमें तीन ब्रांच की वैकेंसी आती है दोस्तों, मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। बात करते हैं पैटर्न की, तो आपको इसमें टोटल 80 क्वेश्चन मिलते हैं दोस्तों, जिसके लिए आपको 90 मिनट मिलते हैं, यानी डेढ़ घंटे आपको मिलते हैं। आपका जो 80 क्वेश्चन होता है दोस्तों वो प्योर टेक्निकल होता है। आपका जो इंजीनियरिंग में सब्जेक्ट होते हैं होल सब्जेक्ट से आपका टोटल 80 क्वेश्चन मिलते हैं आपको। जो मार्क्स डिसाइड होता है वो आप 3 मार्क्स फॉर ईच। वहीं आपकी इस, इसमें आपको निगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है दोस्तों, वन बाई थर्ड की निगेटिव मार्किंग। बात करते हैं कैलकुलेटर की, तो इसमें आपका कैलकुलेटर अलाउड नहीं होता दोस्तों। तो आपको आपकी कैलकुलेशन काफ़ी फास्ट रखनी होगी क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा हैं और आपको टाइम सिर्फ 90 मिनट है दोस्तों। तो आपको एक्यूरेसी और स्पीड दोनों पर ध्यान रखना है। बात करते हैं सिलेक्शन रेशियो दोस्तों, रिटन एग्जाम का सिलेक्शन रेशियो होता है वन रेशियो टेन का दोस्तों। एक सीट पे आपका 10 लोगों को क्वालिफाई करा जाता है, interview के लिए आपको बुलाया जाता है। बात करते हैं interview का दोस्तों, इसका interview बहुत ही बेहतरीन होता है दोस्तों, लगभग आपका आधे घंटे से ज़्यादा होता है, 30 मिनट से ज़्यादा का interview होता है दोस्तों। अगर आप 30 मिनट तक interview अगर आपका चल रहा है दोस्तों तो सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आप 30 मिनट से कम तक आपका interview चल रहा है तो समझिए सिलेक्शन के चांसेस कम हैं आपके। बहुत ही उम्दा लेवल का interview होता है इसमें। आपका जो राइटर होते हैं दोस्तों, आपके बुक के अच्छे अच्छे, वो आपके interview पैनल में बैठते हैं। बात करते हैं salary की, तो about sixty thousand per month आपको मिलता है दोस्तों, बट फैसिलिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है ISRO एग्जाम ऑर्गेनाइजेशन में। बात करते हैं पोस्टिंग लोकेशन की, तो आपको अगर आप ISRO में सेलेक्ट होते हैं तो आपको बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, श्रीहरिकोटा ये आपका पड़ता है आंध्र प्रदेश में, आपको यहाँ पे आपकी ज्वाइनिंग मिल सकती है।
आफ्टर interview दोस्तों आपका फाइनल रिजल्ट आता है। तो बात करते हैं 2020 में वैकेंसी की दोस्तों। फार मैकेनिकल के लिए आपकी जो वैकेंसी आई थी टोटल साइंटिस्ट के लिए वो आई थी 135। दोस्तों अगर कट ऑफ की बात करें हम 2020 ये आपकी हुई थी जनवरी माह में एग्ज़ाम दोस्तों, 12 जनवरी को कंडक्ट कराया था 2020 में। बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जो कट ऑफ बनी थी दोस्तों वो बनी थी 153, दो सौ इकतीस में, क्योंकि जो तीन क्वेश्चन थे दोस्तों वो आपके डिस्कार्ड कर दिए गए थे। वहीं बात करें कंप्यूटर साइंस की, तो आपका कंप्यूटर साइंस में आपका देख रहे हैं कि कितना कम कंपटीशन है, 97 पे दोस्तों बनी है आपकी interview के लिए आपका कॉल आया है। वहीं बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की, तो 79 आपका मार्क्स जो है वो कट अप है आपका interview के लिए कॉल के लिए। तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही टफ कंपटीशन होता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में दोस्तों, क्योंकि आपका जो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट है वो ज़्यादा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। बट इस बार आपका देखा गया दोस्तों ड्यू टू कोरोना पेंडेमिक जो सिलेक्शन रेशियो रहा दोस्तों वन रेशियो फाइव का रहा, क्योंकि उन्हें उन्होंने कम स्टूडेंट को सेलेक्ट किया। तो ये रहा आपका डिटेल examination pattern के बारे में दोस्तों। अगर आपकी कोई क्वेरी है या कोई डाउट है तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, God bless you all.